Hello friends, welcome to our channel. और आज हम बात करने वाले हैं सुजलॉन एनर्जी के बारे में, जिसकी लेटेस्ट क्लोजिंग हुई है 11.95 पे। ये एक ऐसा stock है जिसने 459 के हाइज भी दिखाए हैं और उसके बाद जो इनके शेयर होल्डर है उनको 1.70 के लोज भी दिखाए हैं। अब ये ट्रेड कर रहे हैं ऑलमोस्ट ट्वेल्व रुपीज़ के आसपास। आगे इसका फ्यूचर क्या है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, बात करेंगे हम यहाँ पे जो इसके फंडामेंटल्स है, फाइनेंशियल्स है और उसी के साथ जो लेटेस्ट न्यूज़ है, जैसे कि यहाँ पे अडानी ग्रुप सुजलॉन एनर्जी को एक्वायर करने वाला है, ऐसे मार्केट में न्यूज़ चल रही है, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। इसलिए जुड़े रहिए इस वीडियो में शुरुआत से लेके एंडिंग तक। और अगर हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी जो सेक्टर है उसके बारे में, यहाँ पे क्या हो रहा है। तो, तो देखिए यहाँ पे हम बात करते हैं इलेवेंथ ऑफ मार्च के आर्टिकल के बारे में, जहाँ पे इंडियन रिन्यूएबल एनर्जी मार्केट ये एक्सपेक्ट करके चल रहा है कि सी ए जी आर टेन परसेंट की ग्रोथ से 2022 से लेके 27 तक ये बढ़ेगा। और उसके लिए जो फैक्टर्स हैं वो भी उन्होंने बताया कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज यहाँ पे सपोर्ट कर रही हैं, एनवायरमेंटल कंसर्न है जैसे कि सी ओ टू इमिशन है उसको यहाँ पे कम करने के लिए रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज का यहाँ पे सपोर्ट लेते हुए नजर आ रही है। और यहाँ पे सोलर पैनल इंस्टॉल करने के बाद जो इंसेंटिव या टैक्स बेनिफिट मिलते हैं, इन सारे फैक्टर्स को नजर रखते हुए ये जो मार्केट है आने वाले पीरियड में बहुत अच्छा ग्रो करते हुए नजर आ सकता है। अब जो की हाईलाइट्स उन्होंने बताया कि सिर्फ हमारी कंट्री नहीं, यहाँ पे अक्रॉस द कंट्री सारी जो कंपनी है यहाँ पे सोलर या तो फिर रिन्यूएबल एनर्जी जो है यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हुए नजर आ रही है। Ministry of new renewable energy है, इसने target रखा है कि ये अचीव करेंगे 450 गीगावाट का रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी और ये इंस्टॉल करने का उनका जो एम है वो है 2030 तक। तो देखिए मतलब 2030 तक हमारे पास बहुत ज़्यादा स्कोप है। तो अगर आप यहाँ पे लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन्वेस्ट करते हैं तो आपने इस सेक्टर को बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। तो देखिए आने वाले जो फ्यूचर है यहाँ पे तो इसका ग्रोथ बहुत अच्छा दिख रहा है। तो ऐसे टाइम पे हम लोगों ने ऐसे stock चुनने चाहिए कि जहाँ पे आने वाले सालों में ग्रोथ दिखाई दे। अब यहाँ पे उन्होंने कुछ कंपनीज मेंशन की हैं जिसमें सुजलॉन एनर्जी भी लिस्टेड है। अगर आपके पास इस लिस्ट में से कोई भी अगर stock है तो आपने इसको भी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं हम सुजलॉन एनर्जी के बारे में, जिसका पी रेशो है hundred and three point ninety one, जो कि ज्यादा है सेक्टर पी से, जो है 65। स्मॉल कैप कंपनी है, 10,825 करोड़ का इसका मार्केट कैपिटल है। अब यहाँ पे अगर हम फाइनेंशियल्स की बात करते हैं तो देखिए 2018 से लेके 2021 तक बहुत अप एंड डाउन इस कंपनी ने दिखाए हैं। जैसे कि टोटल रेवेन्यू 8000 से घटते हुए यहाँ पे 3000 तक आया, लेकिन 2020 में देखिए बहुत सारी चीज़ें बदल गई। 2020 के बाद यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो टोटल रेवेन्यू इंक्रीज होते हुए नजर आया, मतलब यहाँ से घटते हुए गया, लेकिन 21 में हमें इंप्रूवमेंट दिखाई दे रही है। इबिटा अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे 68 करोड़ हो गया, 68 से यहाँ पे निगेटिव चला गया माइनस एट हंड्रेड करोड़। और अगर हम 21 में देखते हैं तो ये निगेटिव से पॉजिटिव में आके ऑलमोस्ट इसने 2000 करोड़ यहाँ पे कवर कर लिए हैं, क्योंकि ऑलरेडी हम 898 करोड़ निगेटिव में चल रहे थे, वहां से पॉजिटिव में आ गए हैं। नेट इनकम देखिए यहाँ पे कंटिन्यूसली घट रहा था, ऑलवेज लॉस मेकिंग कंपनी थी ये, लेकिन अंटिल 2020 तक, जो कि यहाँ पे माइनस थ्री हंड्रेड सेवेंटी सिक्स से बढ़कर हो गई थी minus two thousand six hundred and forty two. और ये लॉस दिखाने के बाद अगर हम 21 की बात करते हैं, 2600 का लॉस तो उन्होंने रिकवर कर ही लिया, लेकिन उसके बाद ये बन गई प्रॉफिट मेकिंग कंपनी। और ईपीएस भी देखिए माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री से माइनस फोर पॉइंट नाइन्टी सेवन हो गई थी और एक ही साल में उन्होंने 0.15 यहाँ पे पॉजिटिव में अर्निंग पर शेयर भी आ गया। मतलब कंपनी में यहाँ पे टर्न अराउंड हमें दिखाई दे रहा है। अब हम बात करते हैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो यहाँ पे 16.04% की ये जो प्रमोटर होल्डिंग है उसमें प्रमोटर का प्लेज है जो है 14.21, बहुत ज़्यादा प्लेज है यहाँ पे। म्यूचुअल फंड 0.04%, DII 11.80%, FII 7.63%, retail and others यहाँ पे 64.49%। बहुत सारे ऐसे भी रिटेलर होंगे जिन्होंने हाई लेवल पे यहाँ पे बाय करके रखा है और उनको एग्जिट भी नहीं मिला है। अब देखिए हम कंपनी के बारे में जान लेते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे अडानी ग्रुप की। अगर ये अडानी ग्रुप यहाँ पे एक्वायर करता है सुजलॉन एनर्जी तो उसके बाद क्या होगा? सबसे पहले तो हम जान लेते हैं कि अडानी ग्रुप में यहाँ पे क्या हो रहा है। तो देखिए अडानी ग्रुप की जो सब्सिडरी है अडानी ग्रीन, इसने यहाँ पे 288 मिलियन यूएसडी रेज किए हैं, जिसके चलते हुए इनका जो रिन्यूएबल असेट पोर्टफोलियो है इसको ये ग्रो कर पाए। और इसी के साथ अडानी ग्रीन का यहाँ पे एम है कि ये अचीव करने वाले हैं 45 gigawatt renewable energy capacity by 2030। अब इसी के साथ अडानी ग्रुप यहाँ पे target कर रहे हैं कि ये सेटअप करने वाले हैं इंडिया का लार्जेस्ट सोलर पार्क 10,000 मेगावाट, जिसकी सोलर पावर कैपेसिटी रहेगी राजस्थान में, जो कि जनरेट करेगा यहाँ पे 5000 मेगावाट। अब देखिए ये जो यहाँ पे इनका प्रोजेक्ट है ये 50-50 इक्विटी पार्टनरशिप पे चलने वाला है, जो कि राजस्थान गवर्नमेंट और अडानी रिन्यूएबल एनर्जी ग्रुप है, इन दोनों के बीच में रहेगा। अब अगर हम यहाँ पे बात करते हैं अडानी ग्रुप क्या सुजलॉन एनर्जी को यहाँ पे खरीदने वाला है, तो देखिए ये सिर्फ यहाँ पे रूमर्स है, इसका कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट अभी तक नहीं आया है। लेकिन अगर ये यहाँ से ये बात हो जाती है कि हाँ आने वाले सालों में अगर कोई न्यूज़ आती है तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ हो सकती है सुजलॉन एनर्जी के लिए, क्योंकि देखिए जो इनका यहाँ पे अडानी ग्रुप का ये जो target उन्होंने रखा है इसके लिए डेफिनेटली उनको कोई ना कोई ऐसी कंपनी जो है जिसको एक्वायर करना पड़ेगा इतने बड़ी जो target है उसको अचीव करने के लिए। और यहाँ पे अगर हम सुजलॉन एनर्जी की बात करते हैं तो सुजलॉन एनर्जी के पास जो यहाँ पे उनका जो स्ट्रक्चर है बहुत बढ़िया है। कंपनी जो है इनके जो असेट्स हैं यहाँ पे और उसी के साथ इनका जो कंपनी का जो एक्सपीरियंस है बहुत बढ़िया है। अक्रॉस द ग्लोब ये कंपनी ने ऑलरेडी यहाँ पे विंड सोलर एनर्जी के जितने भी सेटअप है वो किए हुए हैं, तो ये इनके लिए बहुत पॉजिटिव बात है सुजलॉन एनर्जी के लिए। लेकिन उसके साथ यहाँ पे सुजलॉन का ये एक निगेटिव भी है, फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा लॉस हुआ है। जो कंपनी यहाँ पे 400 पे ट्रेड कर रही थी वो उसने 1.70 के भी लोस दिखाए हैं। तो यहाँ से अगर ये कंपनी अपना जो डेप्ट है उसको रिड्यूस करते हुए आगे की तरफ जाती है तो ये बहुत बढ़िया बात हो सकती है सुजलॉन के लिए। अब अगर हम अडानी ग्रुप की बात करते हैं तो देखिए अडानी ग्रुप के पास यहाँ पे कोई कमी नहीं है, उनके पास फ्री कैश फ्लो है। अगर ये चाहे तो यहाँ पे जो सुजलॉन एनर्जी का डेप्ट है वो आराम से यहाँ पे कम कर सकती है और सुजलॉन की जो यहाँ पे असेट है उसको यूटिलाइज करते हुए अपना जो यहाँ पे जो इनका एम है वो अचीव करते हुए नजर आ सकती है। तो ये तो हो गई सिर्फ एक न्यूज की बात जो अभी तक सिर्फ रूमर है, ऑफिशियल अनाउंसमेंट उसका आया नहीं है। तो देखिए सिर्फ इस न्यूज़ की वजह से अगर आप सुजलॉन एनर्जी में यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मेरी राय है सिर्फ न्यूज़ के बेसिस पे यहाँ पे इन्वेस्ट ना करें, क्योंकि ये एक है पेनी स्टॉक और पेनी स्टॉक जो होता है वो बहुत ही रिस्की इन्वेस्टमेंट के हिसाब से होता है। तो अगर आपको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है तो उसके लिए आपको एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस भी रखना पड़ेगा। अब देखिए उसी के साथ और एक न्यूज़ है जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, जो है फिफ्थ ऑफ फेब की न्यूज़, जहाँ पे इन्होंने बताया कि सुजलॉन का जो रेवेन्यू है ये बढ़ गया है क्वार्टर थ्री में और उसी के साथ इनका जो डेप्ट है उसका रीस्ट्रक्चरिंग किया जा रहा है। तो उनकी जो और यहाँ पे उन्होंने नेट रेवेन्यू है उसमें भी 43% की बढ़त बताई है पिछले साल के कंपैरिजन में। और यहाँ पे इनका डेप्ट जो रीस्ट्रक्चर हो रहा है, मतलब कंपनी जो है अपना डेप्ट अगर चुका पाती है जो रीस्ट्रक्चरिंग किया है उसके बाद, तो ये तो कंपनी के लिए बहुत पॉजिटिव बात हो जाएगी। अब यहाँ पे अगर हम डिटेल में देखते हैं तो इन्होंने ये जो यहाँ पे इनके जो Quarterly results बताए हैं, तो देखिए पिछले क्वार्टर के अगर हम कंपेयर करते हैं तो ग्रॉस प्रॉफिट यहाँ पे 270 से बढ़कर हो गया 457। इसी के साथ इबिटा जो है वो भी निगेटिव से अभी पॉजिटिव में आ गया है। इनका जो नेट प्रॉफिट है जो माइनस सेवन हंड्रेड एंड फोर्टी था वहां से कम होते हुए माइनस हंड्रेड एंड एटीन हो गया है, मतलब कंपनी यहाँ पे इंप्रूवमेंट दिखा रही है। तो अब हम यहाँ पे बात करते हैं सुजलॉन के टेक्निकल Chart के बारे में। यहाँ पे वीकली Chart ओपन किया है और अगर आप देखते हैं तो ये जो Chart है बहुत ही अच्छा उसने राउंडिंग बॉटम फॉर्मेशन करते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक जो है ये जो हमारी ट्रेंड लाइन है इसका सपोर्ट लेते हुए अप ट्रेंड की जो जर्नी है इसको कंटिन्यू कर रहा है। तो जब तक हमारा ये सपोर्ट इंटैक्ट है तब तक इसमें कोई चिंता की बात नहीं है। अगर आपने ऑलरेडी यहाँ पे नीचे के लेवल से अगर इन्वेस्ट करके रखा है तो ये जो ट्रेंड लाइन है इसको जरूर ध्यान दीजिएगा। अगर ये हमारी ट्रेंड लाइन ब्रेक हो जाती है तो उसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ के लेवल भी दिखाई दे सकते हैं। अब हमें एज ए इन्वेस्टर यहाँ पे क्या करना चाहिए, तो देखिए सबसे पहले हम नोटिस करते हैं कि ये जो 20 मूविंग एवरेज है, 200 मूविंग एवरेज है, उसके ऊपर स्टॉक जो है यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। जिस तरीके की यहाँ पे न्यूज आई है कि कंपनी का यहाँ पे जो Quarterly रिजल्ट है वो अच्छा आया है पिछले साल के कंपैरिजन में, उसी के साथ डेप्ट रीस्ट्रक्चरिंग हुआ है। और जैसे कि हमने यहाँ पे देखा है सुजलॉन का यहाँ पे जो फाइनेंशियल है 2020 में पिछले साल के कंपेयर अगर हम करते हैं तो बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट भी नजर आ रहा है और वही बात हमें इसके टेक्निकल Chart में भी नजर आ रही है। अब देखिए यहाँ पे जो आरएसआई है उसने ऑलरेडी यहाँ पे 60 क्रॉस कर दिया है, बुलिश ओवर क्रॉस ओवर एमएसीडी में हो गया है और इसके बाद यहाँ पे अगर नेक्स्ट बुलिश क्रॉस ओवर हो जाता है तो ये जो stock है अपनी अपट्रेंड की जो जर्नी है इसको कंटिन्यू करते हुए नजर आ सकता है। अब देखिए यहाँ पे हमारे target क्या रहने वाले हैं। तो सबसे पहला तो हमारा जो target है वो रहेगा हमारा ये जो रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है उसका जो है 13 का लेवल। तो देखिए यहाँ पे अगर ये नीचे की भी आता है तो हमारा फर्स्ट target यहाँ पे रहेगा 13 का। अगर ये stock यहाँ पे ये जो राउंडिंग बॉटम फॉर्मेशन इसने जो किया है ये रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन अगर इसको क्रॉस कर देता है तो ही इसके बाद इसमें बहुत बड़ा अपसाइड जो मूवमेंट है वो आने के चांसेस है, क्योंकि देखिए यहाँ पे ऑलरेडी हमारे पास एक रेजिस्टेंस है 13 का, अगर ये यहाँ पे क्रॉस हो जाता है तो उसके बाद इसमें बहुत अच्छा मूवमेंट आते हुए नजर आ सकता है। लेकिन देखिए जैसे कि आप देख रहे हैं कि आपने यहाँ पे जो नए इन्वेस्टर है अभी इन्वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि ये जो stock है हमारी जो ट्रेंड लाइन है उसके काफी ऊपर चला गया है और यहाँ से जो रिस्क रिवॉर्ड रेशो है वो ठीक नहीं बैठ रहा है। ऑलरेडी यहाँ पे 11.19 मतलब 12 के आसपास ये ट्रेड कर रहा है और 13 सिर्फ एक रुपीज का ही यहाँ पे हमारे पास रिवॉर्ड है। तो इसलिए नए जो इन्वेस्टर है उन्होंने यहाँ पे इन्वेस्ट नहीं करना है, हमें जो बड़ा ब्रेकआउट है उसका वेट करना है और उसके बाद हमें यहाँ पे इन्वेस्ट करना है। तो देखिए एक तो आप जो ब्रेकआउट है उसको होने दीजिए, उसके बाद यहाँ पे इन्वेस्ट कीजिए, या तो फिर अगर आपको ये जो stock है नीचे ट्रेंड लाइन के आसपास अगर मिलता है जो कि हमारे लेवल है 8.7 के आसपास, उसके आसपास अगर मिलता है तो एक बहुत अच्छी बेहतरीन बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगी। तो अब अगर ये stock जो है यहाँ से अगर ब्रेकआउट देता है तो ब्रेकआउट देने के बाद जो हमारे लेवल्स है वो रहेंगे यहाँ पे 16 का। 16 का यहाँ पे target अचीव होने के बाद जो नेक्स्ट हमारा रेजिस्टेंस है वो रहेगा 20 का, मिड से लेके लॉन्ग टर्म के हिसाब से। अब देखिए जो Chart है ये एक पैटर्न फॉलो कर रहा है। अब अगर आप यहाँ पे नोटिस करते हैं Chart ऊपर की तरफ जाता है, फिर से यहाँ पे कंसोलिडेशन होता है, फिर से एक बहुत बड़ा अपमूव देता है, फिर से कंसोलिडेशन अपमूव और जो कंसोलिडेशन है यही पैटर्न यहाँ पे चलते हुए नजर आ रहा है। अब यहाँ से हो सकता है कि एक बहुत बड़ा अपमूव यहाँ पे दे और उसके बाद फिर से यहाँ पे कंसोलिडेशन करते हुए नीचे की तरफ आ सकता है। तो यहाँ पे आप एक बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगी अगर सपोर्ट के आसपास अगर आपको मिलता है तो, और उसके बाद फिर से एक बड़ा अपमूव यहाँ पे एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। तो ये तो रहा इसका Chart पैटर्न। अगर ये यहाँ पे जो हमने हिस्टोरिकली देखा है अगर ये फ्यूचर में भी ये कंटिन्यू करता है तो उस हिसाब से आप अपनी जो स्ट्रैटेजी है इसमें बना सकते हैं और बने रह सकते हैं जब तक हमारा यहाँ पे ट्रेंड लाइन सपोर्ट जो है ये इंटैक्ट है। अब तो जैसे कि हमने यहाँ पे ऑलरेडी बताया ये एक पेनी stock है और बहुत ज़्यादा रिस्की होता है, तो इसलिए यहाँ पे आप अपने हिसाब से रिसर्च और एनालिसिस और उसके बाद ही अगर आपको इसमें Investment करना है तो उसके हिसाब से आप अपना डिसाइड कर सकते हैं। ये तो रही मेरी राय। अगर जिन लोगों ने ऑलरेडी यहाँ पे इन्वेस्ट किया है उन लोगों के लिए क्या target है और क्या सपोर्ट है इसके बारे में, जो नए इन्वेस्टर है अगर आपको यहाँ पे इन्वेस्ट करना है तो रिस्क रिवॉर्ड जो रेशियो है उसके हिसाब से आप अपना मैनेज करते हुए यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। I hope ये जो इन्फॉर्मेशन है हमने यहाँ पे बताई है आपके लिए हेल्पफुल जरूर रही होगी। ऐसी बात है तो हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। Thank you so much.